नमस्कार दोस्तों दोस्तों मैं अभी अभी Kartik Aaryan की bhool bhulaiyaa 3 नाम की मूवी को फाइनली देखकर लौट कर आया हूँ। दो घंटे अड़तीस मिनट मूवी की टोटल लेंथ एंड अभी इस वक्त आधी रात हो चुकी है, डेढ़ पौने दो बज रहा है तब मैं इस मूवी को देख कर आया हूँ। एंड रात का शो मैंने इसीलिए बुक किया था क्योंकि मुझे इस मूवी का जो ट्रेलर है ज़रा भी पसंद नहीं आया था एंड मैं ये सोच कर ही गया था कि मैं डिसअपॉइंट होने वाला हूँ और पूरी तरीके से डिसअपॉइंट हुआ हूँ। मूवी में इस मूवी में जो कि कही गई है कि कॉमेडी हॉरर मूवी है, ना तो यहाँ पर कॉमेडी है ना हॉरर है बिल्कुल भी। मतलब कॉमेडी के नाम पर कुछ एक दो पंच लाइन्स हैं, जैसे कि रोल्स रॉयस वाला जो वो Rajpal Yadav कहते हैं, जो भी था आप लोग देख लेना, तो वो कुछ सही था। एंड हॉरर के नाम पर तो ज़ीरो है ये मूवी। एक सीन था सिर्फ इस पूरी मूवी में, सिर्फ एक सीन था जो मुझे थोड़ा सा थ्रिलिंग लगा है। बाकी जंप स्केयर के नाम पर, हॉरिफाइंग के नाम पर, डरावने के नाम पर कुछ भी नहीं, ज़ीरो है पूरी तरीके से। एक सीन था जिसके बारे में मैं कह रहा हूँ, Kartik Aaryan का जो किरदार है, मुझे मालूम था कि ये सपना देख रहा है, सपने में वो पहुंच जाता है जहां पर ये आ, आ, Manjulika और Anjulika यानी कि Madhuri Dixit और Vidya Balan बैठ करके अंताक्षरी खेल रही होती हैं, फिर उसका सपना टूटता है। मुझे मालूम था कि ये सपना देख रहा है और ऐसे एक ही नहीं दो चार और भी सीन थे जब वो सपना देखता है एंड मुझे मालूम था कि ये सपना है, फिर वो टूटता है तो वहाँ पर उसको उसके बाजू में उसको Triptii Dimri का जो किरदार है Meera, वो लेटी हुई दिखाई पड़ती है। एंड उसके बाद वहाँ पर जो भी होता है वो थोड़ा सा मुझे थ्रिलिंग लगा। एंड इस मूवी का जो स्क्रीन प्ले है, जो राइटिंग है, जो पेसिंग है, वो निहायत ही कमज़ोर है, सुस्त है, स्लो है, बोरिंग सा है, बहुत ज़्यादा नहीं है लेकिन बोरिंग सा है। एंड हाँ, एक सत्य तो ये भी है कि मूवी कहीं ना कहीं थोड़ी बहुत मुझे इंगेजिंग लगी है। आ, उस तरीके से नहीं कि आपको पूरी तरीके से अपने साथ होके अनबुक करके रख पाए, उस तरीके से तो नहीं, लेकिन बीच बीच में मैं डिस्कनेक्ट हो जाता था। बहुत ज़्यादा तो बोरिंग नहीं लगी है लेकिन बोरिंग है मूवी। एंड अब चूंकि यार एक चीज़ है, इस मूवी में किसी भी तरह की कोई एक्साइटमेंट नहीं है, कोई इंटेंसिटी नहीं है, कोई थ्रिल नहीं है, कोई हॉरर नहीं है, कोई कॉमेडी नहीं है। एक दो पंच लाइन्स को छोड़ दें तो तो भाई जब एक्साइटमेंट नहीं है तो कॉमेडी क्या ही कर लेगी इस मूवी में। हल्की फुल्की है कॉमेडी, लेकिन पर्सनली मेरा टेक ये है कि मुझे ज़रा भी मज़ा नहीं आया था उस कॉमेडी को देखते हुए, क्योंकि एक्साइटमेंट ही नहीं है इस मूवी में तो भाई कॉमेडी जो है वो उतना इम्पैक्ट नहीं डाल पाती है। आप कहीं ना कहीं डिस्कनेक्टेड रहते हो इस मूवी से, क्योंकि कुछ भी नहीं है यहाँ पर, क्योंकि फिल्म में वो वाली डेप्थ नहीं है। आप इमोशनली किसी भी किरदार में इन्वेस्ट नहीं हो पाओगे कि उस पर्टिकुलर किरदार को लेकर आपको अच्छा बुरा फील हो। और ये मूवी भाई बॉलीवुड का ये इतिहास रहा है कि जब भी कोई फिल्म बनी है, अगर वो फिल्म चल गई है तो ज़बरदस्ती उन लोगों ने उस मूवी के अगले पार्ट्स निकाले हैं सिर्फ पैसे छापने के लिए। बहुत बड़ा एग्जाम्पल एक दबंग हो सकता है, रेस का हो सकता है, रेस पार्ट वन पार्ट टू कहीं तक अच्छे थे, पार्ट थ्री बहुत ज़्यादा घटिया था। उसके बाद एक एग्जाम्पल हो सकता है स्त्री का। स्त्री जो मूवी थी वो अच्छी थी एंड ज़बरदस्ती उसका एक पूरा का पूरा हॉरर यूनिवर्स खड़ा कर दिया गया है दिनेश विजान ने। उनकी एक मूवी आई थी इसी यूनिवर्स में, नाम था रूही।
बहुत ज़्यादा नेगेटिव रिव्यूज मिले थे उस मूवी को, इसलिए उस मूवी को इस पूरे यूनिवर्स से अलग कर दिया गया है। ना तो किरदार उसके यहाँ पर दिखाई पड़ते हैं और ना ही दिखाई पड़ेंगे। अगर वो मूवी को थोड़ा बहुत भी पॉजिटिव रिस्पॉन्स मिला होता, बॉक्स ऑफिस पे फ्लॉप ना हुई होती, तो इसी यूनिवर्स का हिस्सा थी वो। क्यों नहीं है? क्योंकि वो फ्लॉप हो चुकी है, लोगों ने बहुत गंदा गंदा बोला था उसके बारे में। टी सीरीज ने जरूर सोचा होगा कि दिनेश विजान ने अपना एक कॉमेडी हॉरर यूनिवर्स खड़ा कर लिया है, तो क्यों ना हम भी अपना एक यूनिवर्स खड़ा कर लें। और इसी तरीके से इस फहरिस्त में ये पहली मूवी अच्छी आई, बाकी की मूवीज घटिया निकल के आ रही हैं। इसी फहरिस्त में भूल भुलैया भी शामिल हो गई है। पार्ट वन जो था वो अच्छा था, कल्ट क्लासिक मूवी है, आइकॉनिक सीन्स थे उस मूवी में।
अरे बेटी पुष्पा, कहाँ जा रही हो अपने गधे पर बैठकर?
तो बहुत सारे उस उस मूवी में ऐसे सीन्स हैं जो लोगों को रटे हुए हैं, जैसे कि चुप चुपके के सीन्स हों, भूल भुलैया के सीन्स हों, भागम भाग के सीन्स हों, हेरा फेरी के सीन्स हों, जो लोगों को रटे हुए हैं, जो लोगों को अच्छे से याद हैं कि इस शॉट में क्या होने वाला है, उतने अच्छे से लोगों को याद हैं। इस मूवी में bhool bhulaiyaa 3 में, इवन भूल भुलैया 2 में ऐसा कुछ भी नहीं है जो कह पाएँ कि वो अच्छा सा था। हालांकि ये ज़रूर है कि भूल भुलैया 2 में कुछ एक दो सीन्स हैं जो थोड़े से पहली बार में मुझे हॉरिफाइंग लगे थे, कियारा आडवाणी को लेकर हो या कुछ और दो एक दो सीन्स हों भूल भुलैया 2 में जो मुझे अच्छे लगे थे। और इस मूवी में ऑनर के फ़ोन का खुलेआम प्रमोशन चल रहा है, बार बार उस फ़ोन के बैक कवर को दिखाया जाता है जहाँ पर ऑनर लिखा हुआ दिखाई पड़ता है, और बार बार फोटो सैंपल्स देखने को मिलते हैं कि कितनी अच्छी फोटो आ रही है। इन लोगों के पास आईफोन की शॉर्टेज हो गई थी क्या? अरे यार, इतना ज़्यादा प्रमोशन तो अक्षय, अजय और एस आर के भी नहीं करते हैं पान मसाले का, जितना ये लोग ऑनर के फ़ोन का प्रमोशन कर रहे हैं इस मूवी में। भाई मूवी के अंदर प्रमोशन चल रहा है फ़ोन का। एंड अभी मुझे जितना याद आ रहा है, ये पहली ऐसी मूवी है जिसमें कोई भूत मास्क लगा के घूमता है, और सिर्फ मास्क पहन के घूमता नहीं है, बल्कि क्लाइमैक्स में एंड में हम ये भी देखते हैं कि उस भूत का आंसू भी टपकता है और ज़मीन पर जाकर के गिरता है। मेरे पास स्क्रीनशॉट नहीं है, लेकिन अगर होता तो मैं ज़रूर दिखाता आप लोगों को। और उसके अलावा मूवी के क्लाइमैक्स में आ, कुछ ट्विस्ट एंड टर्न्स हैं, थोड़ा बहुत interesting kind of engaging feel होता है उस तरीके से कि कुछ है, कुछ डेप्थ वगैरह है वहाँ पर। तो वो जो एंड था वो ठीक था। एंड इस मूवी में एक कैमियो हो सकता था उस सुपरस्टार का जिसका आज बर्थडे है। सो इन शॉर्ट इस मूवी को देखने के बाद जो एक डायरेक्ट थॉट मेरे दिमाग में आया है वो ये है। और इसके अलावा भाई गाने कुछ ज़्यादा खास नहीं है, लेकिन जो वो आमी जे तुमार है जिसमें माधुरी और विद्या बालन एक साथ डांस कर रही होती हैं, परफॉर्म कर रही होती हैं, वो गाना मुझे कहीं तक अच्छा सा लगा है, मैं कह सकता हूँ। एंड जो टाइटल सॉन्ग है भूल भुलैया का, जो एक मास्टर क्लास गाना था, उस गाने की झक मार रखी है इन लोगों ने यहाँ पर। बहुत ज़्यादा घटिया टाइटल सॉन्ग इन लोगों ने इस बार बनाया है। तो भाई इन शॉर्ट ये एक बिलो एवरेज बकवास सी मूवी है जो लेंदी है, काइंड ऑफ अ बोरिंग है। हालांकि बीच में छोड़ देने का मन तो नहीं किया है क्योंकि जो किरदार हैं कहीं ना कहीं लाइकेबल लगते हैं। सो ये है, I will go just two star out of five इस मूवी के लिए। आप लोगों ने देखी है, अपने टिक्स लिख के बताना एंड दस में से अगर आप लोग पूछें मैं जाऊँगा केवल और केवल फाइव स्टार्स के साथ इस मूवी के लिए। बाकी परफॉर्मेंसेस को लेकर मैं कह सकता हूँ कि Kartik Aaryan का जो परफॉर्मेंस है वो अच्छा सा है, Madhuri Dixit का भी कुछ कुछ जगह अच्छा सा लगता है एंड Vidya Balan का भी कुछ जगह अच्छा सा लगता है। बाकी जो और किरदार हैं उनका भी Rajesh Sharma हो या फिर Triptii Dimri हो या फिर Sanjay Mishra हो या फिर Ashwini Kalsekar हो या फिर Rajpal Yadav हो या फिर छोटे मियाँ जो अमित अरुण कुशवाहा हैं उनका हो, वो उनको बस इस मूवी में इसीलिए रखा गया था कि क्योंकि वो हर जगह बार बार बेहोश हो जाए, ब्लैकआउट हो जाए, पास आउट हो जाए वो बंदा, इसलिए उसको यहाँ पर इस मूवी में रखा गया था। आई गेस स्टोरी के बारे में मैंने कोई भी बात नहीं की है और बात करने की ज़रूरत भी नहीं है, ना की जाए तो ही अच्छा है क्योंकि कहानी के बारे में कहने के लिए कुछ भी खास यहाँ पर है नहीं जो कहा जाए आप लोगों से। आप अगर आप लोग अपने पैसे वेस्ट नहीं करना चाहते तो दूर ही रहना इस मूवी से, अगर वेस्ट करना चाहते तो खुद ही देख लेना, मेरा तो यही सजेशन है। बाकी आप लोगों की मर्जी है, आप लोगों की इच्छा है, जो आपको सही लगे वो कीजिए। मैं बस अपना टेक दे सकता हूँ इस मूवी पर जो मैंने दे दिया है। तो ये सारी चीज़ें हैं। सो जैसा कि मैंने अपने टिप्स जरूर लिख के बताना। बाकी लाइक शेयर सब्सक्राइब भी करना चैनल को, वीडियो को। And this is NiteshAnand signing off, thank you.